तो हानू नौकरी दवाणा सड़ा फर्ज पस तुसी करो आतिन कम ऐसी काल तो हानू भी आवेगी देखाता हो जबेगा खाली गुरू ग्रामच बैठ ठगदी सी चंडी गर्दे लोग साइबर फरोड के मामले लगातार जो दाइरे हैं उसके बड़े हैं लेकिन पुलिस की तरफ से लगातार गिरफतारिया की जाती है जो ठगी की जाती है लोगों की तरफ से और किस तरह से लोगों को गुमरा किया जाता है जो फेक वेबसाइट बना कर इस बार चंडी गर्दे की साइबर सेल ने एक पूरे नेकसेस का परदा फाश किया है एक कॉल सेंटर फेक कॉल सेंटर जो की लोगों को कहता था कि उन्हें जॉब प्रोवाइट की जाएगी और अपना एक पोर्टल जो बनाया हुआ था उसके थूरू लोगों को किस तरह से गुमरा करता हला कि चंदिगड़ की एक महिला की शिकायत पर पुलिस ने इंवेस्टिगेशन की तो नुएडा से ती लोगों को एक महिला समय ती लोगों को काबू किया है हमारे साथ सीनियर ऑफिस सर है डिप्टी सिप्टेंडेंड और पॉलिस वेंकेटेश जी सर ए जो पूरा मामला है यह क्या पूरा मामला था इन्वेस्टिगेशन में क्या है और अभी तक गिरफता रही है जी हमें जन्वरी में एक शिकायत मिली थी चंडिगर की महिला से उनके साथ 62,000 का कुछ चीटिंग हुआ है तो यह जॉब फ्रॉर्ट है बेसिकली तो इनको फोन की जरीए इंटर्व्यू करवाय था इनोंने इनकी डीटेल्स लेके इनको कॉल आया था इनकी इंटर्व्यू कराएगी ऑनलाइन और इनसे प्रॉसेसिंग फीज के नाम पे जॉइनिंग के नाम पे 62,000 रुपे दो तीन अकॉंट्स में इनोंने पैसा ले लिया था तो कुछ दिनों के बाद इनको जब फेक लगा HDFC बैंक की नाम से इनोंने जॉब ओफर किया था इस इंटर्व्यू के दारों तो जब पता चला और फोन्स भी उन्होंने बंद कर दी जिनोंने इंटर्व्यू लिया था तो इनोंने शिकायत देने पर हमारे टेकनिकल टीम ने इस पर काम किया उसमें पता चला अकॉंट होल्डर्स का या बाकी नंबर्स जो इनको कॉल आय तो इसके बेसिस पे तो ये दिल्ली एंसर खशेतर में अक्टिव है करके हमारे टीम ने पता करके तो पिछले दो दिन पहले रेड़ वेड करके वहाँ पे एंसर खशेतर से एक में जो अक्यूज था इसमें तीन साल से एक आल संटर चला रहता है शेलेश नाम से ये बीटेक ड्रॉपआट है और इनको जो मदद करने वाले इनकी अकॉंट्स पकर संभालने वाले पिछले दो साल से एक महिला हारती नाम से एक इनका कॉलर्स को मैनेज करने वाले टीम लीड था एक एक और लड़का इनको तीन लोगों को अरस्ट करके तीन लैप्टॉप, नौ मोबैल्स और कुछ सिम कार्स हमारे टीम ने बरामत किया ओस्यूंट्स प्राइब से लेते थे इसके समय में अपना जौब पोटल में हमारा विक्टिम ने अपना रिजूमे अपलोड किया था तो उनको इन्होंने डेटा वहां से लेकर जौब पोटल से इनको अप्रोच किया आपको मतलब कोई तलाश में है कि उस टाइब से विक्टिम ने बोला कि हाँ जी तो उन्होंने इंटर्व्यू भी कराई मतलब एवरिधिंग जन्यून टाइप लगने जैसा करा और कन्फर्मेशन लेटर भी बेजा आप सेलेक्टेड हो ऐसा वो फेक था उसमें इन फाक्ट कन्फर्मेशन हैजडी एफसी आट जीमेल लाट कॉम नाम से एक मेल एडी से बेचा उसमें भी कन्फर्मेशन के डबल एंड जोड़ा था उन्होंने वो एक फिशिंग टाइप मेल बनायता है इन्होंने तो ऐसा फर्जी वाड़ा इन्होंने काफी जगा भी कर रखा है हमरी अबीजारी है इनकी जो मॉबैल्स वगरा बरामत किया है उसकी भी हम लोग टेक्निकल एविडेंस के तोर पे उनकी भी लिंकेजस के लिए इस वगरा लेके हम लोग हमरा आई फोर्सी एक सवाल इसमें है क्योंकि फेक कॉल सेंटर लोगों को किस तरह से निशाना बनाते है लेकिन किस तरह से अवियर करते हैं क्योंकि वेब पोर्टल जो है नौकरी.com हो गया अपना जॉब हो गया कई न कई अथांटिक भी है लेकिन उसी पर निशाना कैसे लोगों को जो है वो भी जी वो एक गलिबलनेस जो है विक्टिम्स के पार्ट पर उसी को ये लोग फायदा उठाते हैं जो अलनेरबिलिटी है उसको नौकरी चाहिए उस टाइप से हमारा यह कहना है कोई भी जन्यून प्रोवाइडर होता है जॉब को कोई पैसा नहीं मांगता है तो हाँ कोविड के बाद काफी ऑनलाइन इंटर्व्यूस वकर हो रहे हैं जन्यून कंपनी विजिट भी कर लेने चीए जिस बी कंपनी की ज़हां जॉब आफर कर रहा है किस भी प्लेस पे या सचाई में वहां पे ये जॉब्स आउन आफर है क्या ऐसा नहोंने अप्रोच करना है या अपने जानकार वगर जो भी उस कंपनीयों वगर में काम कर रहा हूंगे उनके से भी एक बार चेक कर सकते हैं क्योंकि सरी इस तरह से फेक कॉल सेंटर के पहले भी मामले सामने आये हैं लगतार आप लोग अवेर भी करते हैं और भी कई स्टेट्स में उन्होंने अठगी की वारता तो कुछ अंड़ी कर समय तो बिल्कुल किया होगा हमारे पास तो अभी इ ध्यान रखने वाली चीज़े हैं कि लोग कोई भी अगर वेब साइट पर जॉब जो है वो ढून रहा है सर्च कर रहा है या फिर किसी भी तरह से उस पड़ा ध्यान से जो है वो देखना होगा जैसे सन्ने बताया कि फिजिकली जरूर चेक करना चाहिए चंदिकर से कैमराम संदीब कुमार के साथ मनुजर आठी नुजरेटीन पंजाब